SSC में हुआ बड़ा बदलाव, क्या अब टीसीएस पेपर नहीं बनाएगी? क्या पेपर बनाने के लिए एलियन को बुलाया जाएगा? क्या बच्चों से अब गणित के सवाल की जगह नॉर्मल क्वेश्चन की जगह calculus, differentiation, integration, high level की मैथ्स पूछी जाएगी? क्या पेपर का पैटर्न बिल्कुल बदल गया? क्या पीवाईक्यू क्वेश्चन की किताबों को हमें कूड़े में फेंक देना चाहिए? ये सब सवाल आपके जहन में गूंज रहे हैं। सब लोग इस मुद्दे पे वीडियो भी बना रहे हैं, सोचा मैं भी एक वीडियो बना दूं, मजा आएगा। तो भाई साहब अपने दिमाग को जरूर रखो ठंडा, और मैं आपको बताता हूं पूरी जानकारी, छोटी सी पांच छह मिनट की वीडियो होगी, सारा क्लैरिफिकेशन हो जाएगा। देखिए प्यारे दोस्त, SSC है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की एक संस्था है जिसको ठेका दिया गया है ग्रुप बी और कुछ ग्रुप सी पोस्ट का एग्जाम्स करवाने के लिए। SSC बोली भैया हम तो टेक्निकली वीक आदमी हैं, हम तो सरकारी वाले हैं, ये काम प्राइवेट वाले अच्छा करते हैं, हम थोड़ा सा पैसा देके उनसे सारे काम करवाएंगे, वही क्वेश्चन पेपर भी बनाएंगे, वही सॉफ्टवेयर भी बनाएंगे और उनकी ही लैब होंगी ऑनलाइन, और वो अपनी लैब्स में ऑनलाइन जो है एग्जाम भी कंडक्ट करवाएंगे। ठीक है, ये SSC जो है वेंडर ठेका उठा देती है। अब पिछले पांच साल से यानी कि साल 2018 से इन्होंने ये ठेका दिया हुआ था टीसीएस को, टाटा कंसल्टिंग सर्विस, जो हमारे मान्य रतन टाटा की बहुत ही रेप्यूटेड कंपनी है, और इसके पांच साल से ज्यादा समय पूरा हो गया है। जनरली कोई भी जब हम वेंडर नया बनाते हैं, टेंडर उठाते हैं, तो नॉर्मली दो से तीन साल के लिए ही होता है, लेकिन यहां पांच साल से ज्यादा समय टीसीएस ने पूरा किया है और सक्सेसफुली पूरा किया है। मतलब टीसीएस का ट्रैक रिकॉर्ड पिछले जितने भी SSC में वेंडर्स हैं उनसे कहीं ज्यादा अच्छा रहा है। कहीं से ऐसी कोई खबरें नहीं आई कि एग्जाम सेंटर में सॉफ्टवेयर को ऐसे लिख करके बाहर से गैंग सॉल्वर ने पेपर सॉल्व किया कोई SSC का, या एग्जाम सेंटर्स पे कोई बहुत ज्यादा चीटिंग की कोई खबर आई हो, ऐसा कुछ भी नहीं हो। यानी कि SSC ने, टीसीएस ने अपना काम जो है बहुत अच्छी तरीके से किया। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि टीसीएस तीनों ही काम करवा रही थी। टीसीएस क्वेश्चन भी बना रही थी, टीसीएस ही टेक्निकल सपोर्ट सॉफ्टवेयर वगैरह जिस सॉफ्टवेयर पे आप एग्जाम देते हो एग्जाम हॉल में प्री का मेंस का, वो भी टीसीएस नहीं बनाया था। और टीसीएस की ही मेरे दोस्तों लैब्स थी जो ऑनलाइन लैब्स जिनमें बच्चे जाके एग्जाम दे रहे थे। अब SSC ने बोला कि नहीं, आज से हम एक बड़ा बदलाव लेके आएंगे, ये तीनों ही काम मेरे दोस्तों हम अलग-अलग कंपनियों से करवाएंगे। यानी कि क्वेश्चन बैंक बनाने के लिए एक अलग कंपनी आएगी, सॉफ्टवेयर टेक्निकल सपोर्ट के लिए एक अलग कंपनी आएगी मेरे दोस्तों, और सर्विस प्रोवाइडर जो कंडक्ट होगा आपके SSC के जो एग्जाम होंगे ऑनलाइन मोड में, उनके लिए अलग कंपनी आएगी।
SSC से मेरी रिक्वेस्ट है कि चाहे आप कुछ भी बदलाव करें, लेकिन पेपर जो करवाने का जिम्मा है, जो लैब्स है, वो टीसीएस को ही दे, क्योंकि हमको टीसीएस के अलावा और किसी पे भरोसा नहीं है कि सबसे ज्यादा जो एग्जाम लीक होता है वो कहां से होता है कि भैया जहां पे एग्जाम का दे रहे हैं बच्चे, वहीं से पहले ही क्वेश्चन पेपर बाहर आ जाता है मार्केट में। टीसीएस ने पिछले पांच साल के अपने SSC के कैरियर में ऐसी एक भी गलती नहीं करी। तो SSC पे सारे टीचर्स को भी, सारे स्टूडेंट को टीसीएस पे पूरा भरोसा है। तो कम से कम SSC को एग्जाम करवाने का जो ठेका है, जो जहां पे बच्चे ऑनलाइन लैब्स में पेपर देते हैं, वो तो टीसीएस को ही देना चाहिए। बाकी क्वेश्चन बैंक अब से टीसीएस नहीं बनाएगी, क्वेश्चंस टीसीएस नहीं, बिल्कुल नहीं बनाने वाली है। उसकी जगह एक नई कंपनी आएगी मेरे दोस्तों, और लगभग लगभग उसका नाम भी क्लियर हो चुका है। अब बच्चों के मन में डाउट है कि भाई साहब जब नई कंपनी आएगी तो नए स्टाइल से क्वेश्चन बनाएगी, तो जो हमारे पुराने सवाल है क्या वो सवाल बेकार हो गए? तो भैया ऐसा कुछ भी नहीं है। एक चीज मैं आपसे कहना चाहूंगा, क्या SSC के सिलेबस में किसी प्रकार का कोई चेंज हुआ है? नहीं, SSC के सिलेबस में किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं हुआ और ना ही होने वाला है। वही अर्थमेटिक, वही एडवांस के घिसे पिसे टॉपिक आएंगे। क्लियर है? जब चेंज ही नहीं हो रहा सिलेबस में तो इसका मतलब सारी चीजें वही पूछी जाएंगी जो अब तक पूछी जा रही हैं। वही simple interest, compound interest, profit loss, geometry, trigonometry, mensuration, algebra, वही पूछा जाएगा। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन बनाने वाली जो कंपनियां हैं अपनी मर्जी से रात को ऐसे सिगरेट पी रहे हैं और सवाल बना रहे हैं जाबड़ जाबड़ से, ऐसा नहीं होता है। इनको SSC प्रॉपर गाइडलाइन देती है कि भैया हम इस लेवल का एग्जाम करवा रहे हैं, हमारे बच्चे जो एग्जाम दे रहे हैं वो इस लेवल के, और आप उनको एक सैंपल दिया जाता है कि इस टाइप के क्वेश्चंस आप क्रिएट करो और क्वेश्चंस में ज्यादा रिपीटेशन मत रखो। टीसीएस को भी इसी तरह की गाइडलाइन दी गई थी। तो ये जो वेंडर आएगा इनको भी पहले सैंपल दिया जाएगा SSC के द्वारा कि हमें इस टाइप का क्वेश्चन बैंक क्रिएट करवाना है, इतने सवाल हमको बनवाने हैं, इतनी शिफ्ट में हम जो है लगभग पेपर होना चाहिए। समझ में आई बात? जिसमें अर्थमेटिक भी रहेगा और एडवांस मैथ भी रहेगा। तो जब भी कोई नई कंपनी आएगी वो सबसे पहले पिछले पांच साल के या पिछले दस साल के क्वेश्चन ही तो देखेगी कि भाई SSC ने पिछले सालों में कैसे सवाल पूछे हैं, और वैसा ही पेपर आगे भी बनाया जाएगा। तो इसमें कोई घबराने वाली बात है ही क्या? इसमें टेंशन लेने वाली बात है। हालांकि हर एग्जाम, हर एक जो नया एग्जामिनर है वो अपना थोड़ा बहुत क्रिएटिवनेस जरूर दिखाएगा और दिखानी भी चाहिए।
ठीक है भाई। लेकिन जब सिलेबस में कोई चेंज नहीं है तो सवालों के पैटर्न में भी किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, इतना जरूर हो सकता है कि जैसे टीसीएस ज्यादा ध्यान देती थी अर्थमेटिक पे, कैलकुलेशन वाले पोर्शन पे, क्योंकि टीसीएस बनाती थी बैंकिंग का एग्जाम, पहली बार उसे एसएससी का एग्जाम बनाने का मौका मिला। टीसीएस ने, अगर आप गौर से देखो, पिछले पांच साल में एडवांस मैथ में कुछ भी बहुत हाई लेवल का बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी पूछा ही नहीं। एडवांस मैथ का लेवल बिलो एवरेज रहा है हमेशा टीसीएस के जमाने में, जबकि अर्थमेटिक की लैंग्वेज को और उनकी कैलकुलेशन को बढ़ाएगा बैंकिंग के पैटर्न से थोड़ा बहुत मिलता जुलता। इतना जरूर हो सकता है कि नई कंपनियां के एडवांस मैथ का भी स्टैंडर्ड रखे। अर्थमेटिक तो पहले से ही ठीक ठाक पूछा जा रहा है एसएससी के एग्जाम में, तो आप उसी रिदम से पढ़ाई करो जिस रिदम से पहले पढ़ रहे हो। प्रीवियस क्वेश्चन आज भी उतने ही कामयाब हैं जितना पहले थे और आने वाले फ्यूचर में भी उतना ही रहेंगे। क्वेश्चन का लेवल कतई भी चेंज होने की कोई भी यहां पे गुंजाइश नहीं है। मतलब एसएससी के चेयरमैन साहब भी ये सोच रहे होंगे कि बच्चों को वेंडर वेंडर खेलने में बिजी कर देता हूं और साल 2024 का पेपर हलवा बना दूंगा। वो भी ऐसी सोच रहे होंगे घर पे बैठे बैठे। एक चीज मैं और कहना चाहता हूं कि अगर कोई एग्जामिनर, कोई कंपनी का कोई बंदा अगर हमारी इस वीडियो को सुने, एसएससी के एग्जाम्स में जो कट ऑफ है सिलेक्शन की वो 80 परसेंट प्लस पहुंच चुकी है, जो कि बहुत ही गलत खराब बात है। भाई किसी भी कंपटीशन के एग्जाम की कट ऑफ 80-85 परसेंट होनी ही नहीं चाहिए। यानी कि मेरे हिसाब से एसएससी को अपना लेवल इतना तो बढ़ाना ही चाहिए कि कट ऑफ 60 परसेंट से ज्यादा ना जाए। ये जो एक्स्ट्रा 20 परसेंट कट ऑफ जा रही है ये दर्शाता है कि एग्जाम का लेवल बहुत लो हो चुका है। बाकी आप कोई भी पेपर उठा के देखिए, चाहे बैंकिंग का पेपर देखिए, इंटेलिजेंस ब्यूरो का पेपर देखिए मेरे दोस्तों, और भी जितने स्टेट एग्जाम होते हैं उनमें कोई भी किसी में कट ऑफ अस्सी पचासी परसेंट नहीं पहुंच पा रही। ये एसएससी ही एक ऐसा एग्जाम रह गया है जिसकी कट ऑफ अस्सी पचासी परसेंट पहुंच रही है। यानी कि कम से कम पेपर का लेवल इतना सेट, केवल मैथ्स से पेपर टफ या इजी नहीं होता, जीएस से भी होता है, इंग्लिश से भी होता है, रीजनिंग से भी होता है, ओवरऑल होता है। ऐसा पेपर सेट करना चाहिए एसएससी को कि कट ऑफ फाइनल सिलेक्शन की 60 परसेंट से ऊपर ना जाए। अरे तभी तो फर्क होगा गधों और घोड़ों में। अभी कट ऑफ पहुंच रही है अस्सी परसेंट, आसान पेपर है, सब तुक्काबाजी मार के जो है सही करके आ रहे हैं। तो ये चीज तो एसएससी को कम से कम चेंज करनी ही चाहिए। क्लियर है?
दूसरी बात कि जो भी प्रीवियस ईयर के मेरे दोस्तों Question है, चाहे आप सीजीएल के हैं, CHSL के हैं, CPO के, एमटीएस के, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आंख बंद करके पिछले पांच साल के क्वेश्चंस को सॉल्व करें, कुछ भी चेंज नहीं होने वाला है। अब आप बताओ कि पहले बच्चा क्या करता है, पहले बच्चा किसी टीचर से जुड़ के या यूट्यूब से सिलेबस पूरा करता है। सिलेबस करने के बाद दूसरी स्टेज आती है कि वो प्रीवियस ईयर के सवाल लगाएगा। अब आप इन चीजों को बेकार समझोगे प्रीवियस ईयर के Question को, तो फिर आप प्रैक्टिस कहां से करोगे? खुद सवाल बनाने बैठोगे? है हिम्मत तुम में? ठीक है भाई, पहले आप सवाल बनाओगे फिर उनको खुद ही सॉल्व करोगे। <laughs> ऐसा नहीं करना है भाई, ठीक है। वो पिछले पांच साल के जो सवाल है आपको वही सॉल्व करने हैं, फिर उसके बाद जो मॉक टेस्ट है वो आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं। एक बात और कि सीजीएल का पेपर तो बहुत आखिर में, साल के आखिर में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम है, उससे पहले सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम हो जाएगा अभी मई में, CPO का पेपर हो जाएगा, उससे हमको पता लग जाएगा कि एग्जामिनर का टेस्ट कैसा है सवालों में, वो किस तरह के क्वेश्चंस को फ्रेम करने की इच्छा रखता है। बस हमारे लिए तो बीस सवाल ही काफी हैं एग्जामिनर का टेस्ट पता करने के लिए, फिर हम उसकी नस को पकड़ लेंगे। थोड़ा बहुत अगर सवालों के पैटर्न में अगर बदलाव भी होता है तो उसके लिए हम बैठे ना भाई। हम तो सीधा कहते हैं खुल्लम खुल्ला कि अगर किसी बच्चे ने कैरियर एप्लीकेशन पर हमारा जीरो टू हीरो बैच पढ़ा है तो एग्जामिनर चाहे कोई भी हो, कोई भी कंपनी पेपर बनाए, हमारे बालक तो करके ही आएंगे, वो तो अच्छा परफॉर्म करेंगे ही करेंगे। उसके बावजूद भी थोड़ा बहुत चेंज होता है तो हम अभी जिंदा हैं भाई साहब, हम उसमें करवाएंगे आपको, ठीक है। एग्जामिनर को हवा में ज्यादा उड़ने नहीं देंगे, मतलब जमीन से उतार, आसमान से उतार के जमीन पर बिठाएंगे लप्पड़ मार के, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेनी है जब तक हम हैं, ठीक है भाई। गणित के सेक्शन को तो आप बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, जिस हिसाब से आप तैयारी कर रहे हो उसी हिसाब से आप तैयारी करते रहिए। कि देखो अगर इस कंपनी ने अच्छा काम नहीं किया, हो सकता है साल भर में इसको बदल के SSC दूसरी कंपनी ले, फिर दोबारा अगले साल रोगे, या दो साल बाद ये वेंडर दोबारा से चेंज हो जाए, फिर दो साल बाद नई कंपनी आएगी, फिर से आप यही रोना शुरू करोगे। टीसीएस का तो काम बहुत अच्छा था, इसलिए पांच साल तक उसने काम किया SSC के साथ। ये तो भाई सब छुटपुटिया हैं, बाकी तो तो हर दो साल में अगर वेंडर चेंज होता रहेगा तो आप हर दो साल में रोना बंद ये करना शुरू करोगे, प्रीवियस ईयर के Question बेकार हो गए। नहीं, जब तक सिलेबस चेंज नहीं होगा प्रीवियस ईयर के Question कामयाब है और आपको जिस हिसाब से आप तैयारी करते आ रहे थे उसी हिसाब से तैयारी करनी है, बिना किसी परेशानी के, बिना किसी टेंशन लिए, जब तक हम जिंदा हैं मेरे दोस्तों। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी पड़ी हुई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पे जाओ, प्रीवियस ईयर सवालों की पीडीएफ डाउनलोड करो और सॉल्व करो, दैट्स इट, बात खत्म। कोई भी फर्जी वीडियो देखने की जरूरत नहीं कि वेंडर चेंज हो जाएगा तो ये एग्जाम का पैटर्न हो जाएगा, ये होगा वो। मैक्सिमम लेवल के लिए अपने आप को तैयार करो, अच्छा पेपर आसान आए, मॉडरेट आए, टफ आए, आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। इसलिए मैं हमेशा बच्चों को अधिकतम लेवल के लिए तैयार करता हूं। अब जैसे टीसीएस ने ही इस बार के सीएचएसएल का मेंस का पेपर देखना आप, सीएचएसएल मेंस का पेपर लिटरली यूपी कांस्टेबल के पेपर से भी ज्यादा लो क्वालिटी का था, मेंस जो सीएचएसएल मेंस का गणित का। और आप इंटेलिजेंस ब्यूरो का पेपर देखना, वो भी टीसीएस ने ही करवाया था। तो एसएससी मतलब एग्जाम कर, जो भी एग्जाम कंडक्ट कर रहा है उसकी तरफ से गाइडलाइन जाते कि हमको जो है एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल ये रखना है, ठीक है भाई साहब। तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला कि कौन जो है आपका पेपर बनाएगा, आप उसी हिसाब से तैयारी करते रहिए। एसएससी से गुजारिश जरूर है कि भाई अपनी कंपनी से ऐसा पेपर सेट करवाओ कि कट ऑफ 60% से ऊपर कतई ना जाए। बहुत गलत हो रहा है कि कट ऑफ 80-85% पहुंच रही है ऐसे एग्जाम्स में भी, ठीक है बच्चों। मुझे लगता है अब आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो गई होंगी मेरे दोस्तों। अब आपको कुछ नहीं करना है, चुपचाप जिस हिसाब से पढ़ाई कर रहे हो वैसे ही पढ़ाई आपको करते रहनी। मजे की बात यह है कि एसएससी के सभी एग्जाम का सिलेबस सेम है, लगभग पैटर्न भी सेम है और लेवल भी सेम है, ठीक है। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो सबसे पहले उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करें, उसके बाद एक्स्ट्रा समय बचता है तो उससे मिलते जुलते एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करें। दैट्स इट, बात खत्म, बाय।